Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक प्रोडक्ट रिव्यू जो उम्मीद करती हूँ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और ये है एक सैंडविच टोस्टर। ये sandwich toaster simple sandwich toaster नहीं है, इसमें तीन तरह की ट्रे है जिसकी वजह से इसकी यूटिलिटी और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो चलिए देख लेते हैं क्या है ये प्रोडक्ट और किस तरह से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगा, आपको पसंद आएगा। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का ये रिव्यू वीडियो।
ये मेरे पास है अगैरो ब्रांड का Sandwich Maker. ये थ्री प्लेट Sandwich Maker है, जिसमें कि आप वॉफल बना सकते हैं, ग्रिल कर सकते हैं, साथ में सैंडविच भी बना सकते हैं। तो इस तरह की इसकी बिल्ड क्वालिटी है, स्टेनलेस स्टील का है सेंटर में और साइड में ये प्लास्टिक बॉडी है। थ्री पिन प्लग है इसका और यहाँ पर ये रेड और ग्रीन जो बटन आप देख रहे हैं, रेड है प्री हीटिंग के लिए और जब ग्रीन हो जाएगा तो आप अपनी cooking स्टार्ट कर सकते हैं। इस तरह की Non-Stick की इसकी Plates हैं और ये Plates सबसे पहली जो मैं आपको दिखा रही हूँ ये है सैंडविच के लिए और ये रिमूवेबल प्लेट है, इसलिए ये इसकी यूटिलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। ये देखिए इस तरह से ये प्लेट बहुत ही आसान तरीके से निकल जाती हैं। अधिकतर जब हम grill sandwich maker लेते हैं तो उसमें Plates रिमूवेबल नहीं होती हैं, तो उसकी वजह से उसकी क्लीनिंग काफ़ी मुश्किल हो जाती है। तो सिंपल सा फंक्शन है इसका, जस्ट यहाँ पे एक बटन है, उसको आप पुश कीजिए इस तरह से और ये प्लेट हमारी निकल जाती है। इस तरह से ये डिटैचेबल प्लेट के साथ में आता है। तो ये पहली प्लेट है सैंडविच मेकिंग के लिए और इसके बीच में ये रॉड है, यही हीटअप होती है। एक ही Sandwich Maker में तीन तरह की प्लेटें और वो भी रिमूवेबल, ये काफ़ी ज़्यादा यूटिलिटी वाला प्रोडक्ट मुझे लगा। मेरे पास पहले प्रेस्टीज ब्रांड का था Sandwich Maker, बट उसमें रिमूवेबल ना होने की वजह से इसमें काफ़ी ज़्यादा स्क्रैचेस आ जाते हैं, क्योंकि जब उसमें चीज़ वगैरह हम मेल्ट करते हैं, जब चीज़ सैंडविच बनाते हैं तो थोड़ा सा चीज़ बाहर निकल ही आता है, तो उसको क्लीन करना मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पर आप देखिए ये तीन प्लेटें हैं और काफ़ी अच्छे साइज़ की हैं। तो ये है ग्रिल प्लेट जिसके ऊपर आप ग्रिल कर सकते हैं और जो मेरा फेवरेट है वो है वॉफल प्लेट। मैंने इसे स्पेशली वॉफल बनाने के लिए ही लिया है। मैं Waffle Maker सर्च कर रही थी, बट मुझे ये जब थ्री Plates में मिला तो मुझे लगा ये ट्राई करना चाहिए, क्योंकि एक चीज़ के साथ साथ हम तीन तरह की चीज़ें इसमें ट्राई कर सकते हैं। Waffle Maker भी इसका काफ़ी अच्छा है, यानी कि उसकी प्लेट काफ़ी अच्छी है। तो इस तरह की थ्री सेट्स आते हैं Plates के, जिनको आप रिमूव करके इसमें लगा सकते हैं। तो ये देखिए वॉफल प्लेट मेरे पास है, मैं आपको उसको लगाना भी बता देती हूँ। यहाँ पे आप पीछे दो हुक देख रहे हैं, इनमें बस ये अटैच करना है इस तरह से और प्रेस कर देना, इतना सिंपल है बस इसे करना। और ओपन करते हुए जस्ट ये पॉइंट आपने प्रेस करना है और ये निकल जाएगी प्लेट। इस तरह से कोई बच्चा भी इसे आराम से यूज़ कर सकता है। और सबसे बड़ी बात जो उसकी क्लीनिंग के लिए इजी हो जाता है प्लेट को निकाल कर क्लीन करना, क्योंकि जैसे Waffle Maker में इतनी सारी ग्रूव्स होती हैं और काफ़ी सारा घी ऑयल जाता है, तो फिर अगर ये डिटैचेबल ना हो तो उसको क्लीन करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। यहाँ पर ये फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा, यही मेरा एक रीज़न है इसको लेने का। सारी ही प्लेट सेम साइज़ की हैं तो ये आप इजीली लगा सकते हैं। देखिए ये ग्रिल प्लेट है, इसको भी मैं बहुत आसान तरीके से इसमें अटैच कर पा रही हूँ और उसके बाद निकालना भी काफ़ी आसान है। तो ये देखिए इस तरह से, और कोई भी प्लेट ऐसे नहीं है कि लूज़ है या आपको मुश्किल होगी उसको करने में। और ये अगैरो ब्रांड का Sandwich Maker Regal है इसका मॉडल नंबर, और ये 750 वॉट्स का है। इसके साथ ये एंटी स्किड फुट्स मिलते हैं जिसकी वजह से एक जगह ये स्टिक हो जाता है और फिर हिलता नहीं है। सामने की तरफ ये हैंडल हमें मिलता है जो लॉक के साथ में है। यहाँ पर जब आपको नहीं यूज़ करना आप इस तरह से लॉक करके रख सकते हैं। साथ ही cooking के टाइम पे भी ये लॉक काफ़ी काम आता है। इसको अगर आप प्रेस करके इस तरह से रखेंगे तो उसके ऊपर बहुत ही अच्छे मार्क आ जाते हैं सैंडविच के ऊपर। यहाँ पर इसके साथ मिलती है एक ये बुकलेट, इसमें लिखा है इसका मॉडल नंबर रीगल है और बाकी जो इंस्ट्रक्शन है किस तरह से आप इंस्टॉल करें और जो भी आपको प्रॉब्लम आती है आप इसमें सर्च कर सकते हैं, सारी चीज़ें मेंशन्ड हैं। 750 वॉट का ये Sandwich Maker एक साल की warranty के साथ आता है। इसकी बैक साइड में आप देख सकते हैं अगैरो ब्रांड के और भी प्रोडक्ट हैं यहाँ पर मेंशन, तो काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं इस ब्रांड के और अच्छे रीजनेबल प्राइस पे हैं, तो आप उन्हें सर्च कर सकते हैं। इस तरह के Sandwich Maker की बात करें तो ये हमें 2000 से 3000 की रेंज में मिलते हैं, बट ये हमें मिल जाता है 1879 रुपीज़ में। इसका जो सिंगल प्लेट वाला आता है वो 939 रुपीज़ का है, तो आप देख ही सकते हैं कि जस्ट डबल प्राइस में आपको 3 Plates मिल रही हैं और उसकी यूटिलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ भी जाती है। चलिए देख लेते हैं किस तरह से इस Sandwich Maker को हम यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये सैंडविच प्लेट लगाई है जो क्लासिक सैंडविच हमारे बनते हैं। यहाँ पर आप ब्रेड को पोटैटो स्टफिंग के साथ में या कोई भी स्टफिंग के साथ में यहाँ पर इसमें सैंडविच बना सकते हैं। बट इसके अलावा अगर आपने कोई बैटर बनाया हुआ, जैसे मैं यहाँ पे सूजी के सैंडविच बना रही हूँ, तो वो भी इसमें बहुत ही ईजीली बन जाते हैं। यहाँ पर मैंने सूजी और दही का मिक्सचर बनाया था, उसमें सारी वेजिटेबल्स ऐड कर दी और थोड़ी सी सीजनिंग ऐड करने के बाद इस तरह से इन सेक्शन में इसे फिल कर दिया है। और यहाँ पर आप देखेंगे जब ग्रीन लाइट आ गई तो इसमें cooking शुरू हो गई है और विद इन फिफ्टीन मिनट ये हमारे रेडी हो जाते हैं। और भी क्रिस्प करने के लिए इसके ऊपर आप ऑयल लगा के अगेन इसे कुक कर लें तो बहुत ही अच्छे क्रिस्प हो जाते हैं ये। और आप देखेंगे बिना ब्रेड के ही ये सैंडविच हमारे रेडी हो जाते हैं। इस सैंडविच की रेसिपी ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पर शेयर की हुई है, तो आप उसे चेक कर सकते हैं। मैं Sandwich Maker को काफ़ी दिनों से यूज़ कर रही हूँ और मैंने काफ़ी सारी रेसिपीज़ इसमें ट्राई की हैं।
नॉर्मल सैंडविच तो आप इसमें बना ही सकते हैं, बट इस तरह के बैटर वाले सैंडविच भी आप इसमें ट्राई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे से बनकर रेडी होते हैं। और ये देखिए Non-Stick की प्लेट है इसकी, तो बहुत ही ईजीली ये डीमोल्ड भी हो जाते हैं। आप हल्का सा ग्रीस करें, उससे ब्राउनिंग अच्छी आती है, बट अगर आप ऑयल फ्री भी बनाना चाहते हैं तो भी आप इसमें इजीली बना सकते हैं। तो ये देखिए मेरे सैंडविच बिल्कुल रेडी हो गए हैं। इन्हें हम प्लेट में निकाल लेते हैं। यहाँ पर आप अलग-अलग सेक्शन में सैंडविच रख सकते हैं या बीच में से इनको जैसे मैंने जुड़े हुए रखे हैं इस तरह से रख सकते हैं और फिर आप इनको बाद में कट कर सकते हैं। और ये देखिए कितने बढ़िया ये क्रिस्पी हैं बाहर से। सिंपल Grill Plate को यूज़ करके आप इस तरह से ग्रिल मार्क वाले सैंडविच बना सकते हैं। तो अब चलिए देख लेते हैं मेरा फेवरेट वॉफल। और वॉफल बनाने के लिए ही मैंने इस Sandwich Maker को लिया है, इसकी वॉफल प्लेट को देखकर ही। तो यहाँ पर वॉफल बनाना भी इसमें बहुत ही आसान है। जस्ट बटर और घी से नीचे ग्रीस कर दिया था प्लेट्स को और ऊपर से डाल दिया था वॉफल का मिक्सचर। और ये देखिए हमारे वॉफल बनकर रेडी हैं। मैंने जब फर्स्ट टाइम बनाया था थोड़े से क्रिस्प नहीं बने थे, बट लास्ट में जब मुझे अंदाज़ा आ गया टाइम का तो बहुत ही क्रिस्प और क्रंची वॉफल बने थे। इसमें मैंने सेवरी वॉफल भी ट्राई किए हैं जो भी काफ़ी अमेजिंग बने थे। ये मैंने कोथिम्बीर वड़ी जो होती है उसी की सेम रेसिपी को फॉलो करके थोड़ा सा बैटर उसका लूज़ कर लिया था और उसको इसमें बनाया तो बहुत ही यमी ये वॉफल बने थे। कोथिम्बीर वड़ी वॉफल आप कह सकते हैं। और ये देखिए इनकी क्रिस्पनेस, इनको बनाने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है बट बनते बहुत ही अच्छे हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छे ये बने हैं। इसको आप किसी भी चटनी या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर ये रेसिपी आपको चेक करनी है तो मेरे चैनल पर इसकी रेसिपी ऑलरेडी मैंने शेयर की हुई है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। तो मेरा एक्सपीरियंस तो इस Waffle Maker या इस Sandwich Maker के साथ बहुत ही अच्छा रहा। जिस पर्पज़ के लिए मैंने इसे ख़रीदा था वो काफ़ी अच्छे से सॉल्व हो रहा है और काफ़ी दिन तक यूज़ करने के बाद मैंने ये रिव्यू आपके साथ शेयर किया है। उम्मीद करती हूँ आपके लिए हेल्पफुल रहा हो, आपको पसंद आया हो। अगर आप इस प्रोडक्ट को बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना नहीं भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.